करते हैं आगे की तरफ बढ़ते हैं क्या रामेश रमेश रमेश क्या लगता है कौन इस बार 2009 में किसके सरफ पार्टी के सरफ सहरा बंदे वाला इसके सरफ बनेगी यो तो अलग बाद हैं क्योंकि हम जो कहेंगे आप रहां नहीं हो तो कांग्रेश आगे जाए से आपको लग किस तरीगे वहां दिक्कते होती खेटी बाड़ी में हमें मालूम है कांग्रे तो अधिर परष्टी प्रत्यासी भी नी घॉसड़ा कर पारी है बता भी नहीं पारी राश्टी अस्तर अधया रही हो अँधर राश्टी अस्तर अगर भारत में 2019 किस पार्टी के सर सहरा हम तो भाजपा के साथ हैं यहां पर भाजपा की गौवर्मेंट आती नजरा दिये आगे बढ़ते हैं हम किसी और भाईयों के पास भाई किया नहीं राव है डिवाकर सिंग्ति क्या लगता है अभी 2019 में किसके सर सहरा बना केवल भारतिय संग्तापार लेकिन अभी जो विपक्स इतने सारी बाते कर रहा है कडवंदन बना है जो गाउं की एक कहावत है बावन सरीया का डागर जो इकठा करने से कुछ होने वाला नहीं है पूरा देश आम जनता केवल नरेदन मोदी के तरफ जो है उमी से देख रही है और केवल भारती जनता पा भारती जनता पार्टि के जब भी सरकार बनी है जाति के सारी वहस्थाफे टूट गई है ज़ाती से लेकर के सामाने वर गे पूरी तन्मायता से भारती जनता पार्टि को सपोर्ट किया है नार्ती जन्ता पार्टी को पुड़ी तनमेता के साथ सपोड कर रहा है, यह बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं, क्या लामे सरापका, लिए लगता है, कौन सी पार्टी, किस पार्टी, B.J.P. कि विपच्छ ने काम किया है। उन्होंने किसने किया जो विपक्स अरिस्टाइग का यह मांग रहा है कि नहीं दिख लाइग सबको किसी को दिखा नहीं कितने लोग मरे अपने 42 लोग मर गय किसी ने पूचा फिर लेकिन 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 कुछ लोग के बात करा था बता तो जो अभी इतनी सारी जाटने और इ प्रसारान होगा है सभी के पास गया सबको दिखाई दिया कोई तयार नहीं हुआ इस बात के लिए आगे बात करते हैं जो हमारा नाम सतरां पांड़े क्या लगता है अब हमारा लगता है सबसे पड़ा हमारा मोदी बनेगा प्रधार मंत्री प्रसुन कुमार अंजोर प्रसुन जी क्या लगता है 2019 में किस पाटी के सरसेरा बनने वाला है देखे कोई भी बने लेकिन धरातल पे काम देखना चाहिए चाहे वो मोदी आए राहूल आए कॉंगरेस आए एंडिया यूपी आए कोई भी आए धरातल पे काम देखना चाहिए अभी अभी आप पांच साल में आपको धरातल पे कोई कारे देखा आप मोदीजी का आपने दरातल पे कोई भी काम काम देखे लेकिन सब के साथ तो दिखे कहां देख रहा है आप बता दीजे पांच साल में आपने सलेंडर पा लिया तर में आपने म CTD दूसरी बार बहरवाना पढ़ेगा आपको अपने पैसे ना तो कहां मुव्त मिला और जो पूलेट ट्रें और इतना ऐस ट्राइक शिए उसको लेकि क्या अइर इस्ट्राइक पर मैं कुछ नहीnd कहूंगा वह आ तो जब आप सबूत की बात खुट कर रहे हैं तो फिर सामने से तो पूछा जाए गई ना कि सबूत आपके पास आए कहां से बहुत-बहुत धन्यवाद सबूत आए कहां से आए कहां से आप मेरे एक भाई और भी मेरे साथ है क्या ना में आपका विने पंडे विने जी क्या लगता है 2009 कि सहरा बनने वाला है तो भाई आज के रुजानों के साथ पर जो लग रहा है और जो बाकी सारी चीज़ें रुजाने को बात मत करें तो आते जाते रहते हैं आपके आपके अपना अपना जो मानना और मेरे जो अपने कलेक लोगों के बीज में चर्चा होती हो लेकिन गटबंदन जो है बहुत बड़ा वोट बैंक है उसको लेके आपके पास कोई चीज नहीं है उनके पास चोर चोर महसरे भाई सबका किवल एक काम है उसके अलाव कुछ नहीं है लोगों के साथ 40 पार्टी के साथ भी तो गटबंदन हुआ है यह जातिकत वाली गटबंदन की बात कर रहा हूं जैसे पांड़ी जी ने कहा कि केवल मोदी जी आ रहा है तो हमने इनसे पूचा कि क्या गटबंदन को ब्रैक कर पांड़ा नहीं आ रही है उसके साथ और भी पार्टी जा रही है अब से बीजेपी के क्यों बात कर रहे हो बारगी भी तो पार्टी है उसमें 40 गंड़ पार्टी है अकेले बीजीपी का है अभी जो पिछला आपका रहा यूपीए वाला जो इस समय भी पच्छ है उसमें मेजारिटी किसी एक पार्टी बहुत-बहुत धन्यवाद हमारे दो भाई जो बेसिक इंफ्रास्ट्रेक्चर का डेवलेप्मेंट हो रहा है वो इस जो हमारी सरकार ने पांच सालों में किया है किसी के पास कोई उसका काट नहीं है ना कोई कर पाएगा विल पावर की जरूत होती है जो इस सरकार के साथ में विल पावर थी जिसकी हमेशा एक राजनायतिक द्रिध इच्छा सकती होनी चाहिए ये एंडिये के वर्तमान नेत्रितु के पास बहुत अच्छी तरीके से है और इतनी द्रिध मजबूत इच्छा सकती है आज इसके पहले भी ने पांड़े जी मुझे मैं आपका रनमत पूझा था आपने बहुत अच्छा वासर दिया